तो ये तो bjp की जो डबल इंजन की सरकार है, इसकी नीति और इनकी नीयत किसी के लिए ठीक नहीं है। देश के सामने क्या कहेंगे, आने वाली पीढ़ियों के लिए क्या कहेंगे? और जब एक सिक्के के दो पहलू हैं तो लोकतंत्र में उसको सम्मान देना पड़ेगा। और ऐसे समय में जब पेपर लीक हो गया हो, neet का पूरे देश में, ये केवल यही नहीं है, हम तो उत्तर प्रदेश से आते हैं, मैं तो नौ बार का विधायक हूँ, छह बार का मंत्री रह चुका हूँ और ये सरकार के कारनामों को देख रहा हूँ। पर्चा लीक जब तक अभी साठ लाख लोगों ने, नौजवानों ने पुलिस में भर्ती के लिए आवेदन किया था, बड़ी मेहनत किया, दौड़ धूप किया और इम्तिहान देकर आए, घर पहुंच ही रहे थे कि पता लगा पर्चा लीक हो गया। तो न जाने कितनी बार पर्चा लीक हुआ है और ये आज ये मामला केंद्र देश स्तर पर हो गया है। तो ये तो bjp की जो डबल इंजन की सरकार है, इसकी नीति और इनकी नीयत किसी के लिए ठीक नहीं है। और जिसका नतीजा है कि आज ऐसे गंभीर मुद्दे पर, इससे बड़ा मुद्दा क्या हो सकता है? किसी देश की दौलत सोना चांदी हीरा जवाहरात नहीं हुआ करता है। देश की दौलत वहाँ के नौजवान, वहाँ के इंसान, वहाँ के लोग होते हैं। तो उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ है। हम लोग क्या कहेंगे, देश के सामने क्या कहेंगे, आने वाली पीढ़ियों के लिए क्या कहेंगे? It is our moral duty to say each and every problems before the floor, before this. इससे बड़ी पंचायत क्या हो सकती है? देश की सबसे बड़ी अदालत है।
सर, विपक्ष लगातार आरोप लगाता रहा कि जो लोकसभा स्पीकर है वो समय नहीं देते या फिर विपक्ष के मुद्दों को उठने नहीं देते। कल भी एक ऐसा वाकया दीपेंद्र हुड्डा के साथ हुआ जब उनको डांट कर बैठा दिया गया और आज राहुल गांधी का माइक बंद कर दिया गया। तो लगता है आने वाले पांच साल विपक्ष को संघर्ष करना होगा अपनी बात उठाने के लिए।
देखिए, ऐसा है, हम तो उम्मीद करते हैं माननीय लोकसभा अध्यक्ष आदरणीय बिरला जी अनुभवी लोग हैं, अनुभव है और ये रहा होगा जब विपक्ष कमजोर रहा होगा तो हो सकता है सरकार का उनके ऊपर ज़्यादा तवज्जो देने का वो, लेकिन अब विपक्ष बहुत मजबूत है और लोकतंत्र में सत्ता और विपक्ष एक सिक्के के दो पहलू हैं।
एक सिक्के के दो पहलू हैं और जब एक सिक्के के दो पहलू हैं तो लोकतंत्र में उसको सम्मान देना पड़ेगा, उसको तरजीह देना पड़ेगा, उसकी बातों को इग्नोर नहीं करना होगा। और मैं उम्मीद करता हूं आदरणीय बिरला जी, चूँकि हम लोगों के संरक्षक हैं, कस्टोडियन हैं, तो क्या समय कब रहा है उस पर तो न मेरी ज़्यादा ध्यान है ना ज़रूरत समझता हूँ, लेकिन इन फ्यूचर मैं उम्मीद करता हूँ कि वो लोकतंत्र की रक्षा करेंगे और जो लोकसभा की मर्यादाएं नहीं हैं, परंपराएं नहीं हैं, उनका निर्वहन करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया सर बात करने के लिए। तो थे Awadhesh Prasad का साफ तौर पर कहना है कि जो पूर्व में चीजें हुई हैं वो इस बार होना असंभव है, क्योंकि विपक्ष पहले के मुकाबले काफी मजबूत स्थिति में है और विपक्ष अपनी बात बात पुरजोर तरीके से सदन के अंदर उठाता रहेगा। कैमरा पर्सन रमेश राय के साथ प्रशांत त्यागी, Bharat Express, दिल्ली।